Hi twelfth welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइज आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हमारे सीबीएसई बोर्ड में कितने क्वेश्चन आने वाले हैं। यानी कि अभी तक आप लोगों को यही लग रहा है जैसे accounts में वन मार्क का एमसीक्यू नहीं है, उसी तरीके से गाइज Business और Economics में भी वन मार्क का एमसीक्यू नहीं आने वाला, उसकी वेटेज कम कर दी गई है। कैसे? आपको पता है मैक्सिमम Marks आपका पेपर 40 Marks का है, टाइम लिमिट डेढ़ घंटा आपको दिया है 90 मिनट्स, लेकिन आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा है, 40 क्वेश्चंस नहीं अटेम्प्ट करने, ज़्यादा अटेम्प्ट करने हैं। तो गाइज आपको तीन पार्ट में पेपर आएगा, चाहे बीएसटी है चाहे Economics है। Section A B C, section A में 24 क्वेश्चंस होंगे जिसमें से आपको 20 अटेम्प्ट करने हैं। सेक्शन बी में भी 24 क्वेश्चंस है, 20 अटेम्प्ट करने हैं। सेक्शन सी में 12 क्वेश्चंस हैं, आपको 10 अटेम्प्ट करने हैं। तो यानी कि ये टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस हो गए 50। तो वन मार्क का कैसे एमसीक्यू हो सकता है अगर 50 क्वेश्चंस करने होंगे? तो ये गाइस आपको वेटेज कैसे दी गई है, 40 Marks और 50 क्वेश्चंस अगर हमें अटेम्प्ट करने हैं तो 0.80 यानी कि एक मार्क्स से कम का आपका पर एमसीक्यू रहने वाला है, जो कि है 0.80 का। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है गाइस, ठीक है। दूसरी चीज़, आपको आपके सामने 60 क्वेश्चन से अटेम्प्ट 50 करने हैं, पर एमसीक्यू की वैल्यू कितनी है 0.80। और अगेन जो accounts में उन्होंने रूल अपनाया है राउंड ऑफ करने का, कि अगर आपके 34.1 बनता है राउंड ऑफ का तो आपको राउंड ऑफ करके मिलेंगे 35 Marks. अगर किसी का 34.9 बनता है तो उसको भी मिलेंगे 35 Marks. तो अगर आपका कोई एक क्वेश्चन गलत हो भी जाता है तो आप दूसरे के साथ बराबरी कर सकते हो, बट गलत नहीं करना है गाइस, आपको सही करने क्वेश्चन। और अगर आपके 39.1 बनते हैं और एक क्वेश्चन गलत हो गया तो भी आपके फुल Marks आएंगे 40। तो यानी कि अगर एक एमसीक्यू आपका गलत हो भी जाता है 40 उसमें से, मतलब टोटल एमसीक्यूज जितने आपने अटेम्प्ट करे उनमें से कोई एक गलत हो भी जाता है तो भी आपके पूरे 40 आ सकते हैं, क्योंकि राउंड ऑफ का बेनिफिट मिल जाएगा हम लोगों को। तो इस तरीके से हमारा Business and Economics का गाइस पेपर आएगा। टोटल नंबर ऑफ एमसीक्यूज आपको 50 अटेम्प्ट करने हैं, राइट। अभी तक जो हम ये लेके चल रहे थे कि 40 ही करने होंगे, नहीं, 50 एमसीक्यूज करने हैं। पर एमसीक्यूज की वेटेज कितनी है 0.80। तो उस हिसाब से टाइम लिमिट लेके गाइज आपको इसकी प्रिपरेशन करनी है। अगर कोई भी डाउट है आप कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो या फिर इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है Tabita Massey, उस पर आप मैसेज कर सकते हो। Thank you.